Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बात की थी कि अगर आपके पास आपके घर में Heater है तो उसको आप कितने एम्पेयर का एमसीबी लगाएँ। ऐसे ही मैंने और भी वीडियोस बनाई थी कि हम एसी के लिए कितने कौन से एम्पेयर का कितने एम्पेयर का एमसीबी लगाएँ और कितने एमएम की तार लगाएँ। तो दोस्तों, उन वीडियोस पे मेरे को कई कमेंट आए हैं कि हमें ये बताएँ कि Heater के लिए हम कितने एमएम की तार लगाएँ। कि मान लीजिए हमारे पास हजार वाट का Heater हो तो उसको हम कितने एमएम की तार लगाएँ। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे कि मान लीजिए हमारे पास हजार वाट का Heater हो, फिर चाहे दो हजार वाट का Heater हो या फिर तीन हजार वाट का Heater हो, तो उसके लिए हमें कैसे निकालना है कि हम कितने एमएम की तार का यूज करें। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हो तो आप इजीली किसी भी रेटिंग का Heater हो फिर उसके लिए निकाल सकते हो कि आपको कितने एमएम की तार का यूज करना है। ठीक है दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करेंगे कि एक हजार वाट का Heater हो उसके लिए हमें कितने एमएम की तार का यूज करना है। ऐसे ही नंबर दो, दो हजार वाट का Heater हो और नंबर तीन, तीन हजार वाट का Heater हो, तो इसके लिए हमें कितने एमएम की तार का यूज करना है, इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, पता है कि जो घर में फिटिंग की जाती है उसमें कॉपर Wires का यूज किया जाता है।
हमें तो शुरू करते हैं।
तो जो मार्केट में अवेलेबल कॉपर Wires हैं वो होती है एक एम एम स्क्वायर की, ऐसे ही डेढ़ एम एम स्क्वायर की, उसके बाद हमारे पास आ जाती है ढाई एम एम स्क्वायर की, चार एम एम स्क्वायर की और छह एम एम स्क्वायर की। हम दोस्तों अपने घरों में मैक्सिमम छह एम एम स्क्वायर तक की वायर का यूज करते हैं जो कि सर्किट्स में यूज करते हैं। इसके बाद वैसे दस एम एम स्क्वायर की वायर भी आती है, बट उसका यूज हमें अपने घर पर नहीं करना होता क्योंकि वो हैवी लोड के लिए यूज की जाती है। तो दोस्तों, सबसे पहले जो एम एम है इसका मतलब ये है कि जो तार की मोटाई है वो उसका डायमीटर को एमएम में शो किया जाता है कि जो एक एम एम की तार होगी उसका डायमीटर एक एम एम स्क्वायर होगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही जो चार एम एम की तार होगी उसकी जो मोटाई होगी मतलब जो डायमीटर होगा वो चार एम एम स्क्वायर होगा। अब दोस्तों बात ये आती है कि हमें कैसे पता लगेगा कि एक एम एम स्क्वायर की या डेढ़ एम एम स्क्वायर की तार कितना करंट कैरी कर सकती है, क्योंकि उसके हिसाब से ही हम सिलेक्ट कर पाएँगे कि हमें Heater के लिए कौन सी तार का यूज करना है, कौन सी तार कितने वाट के Heater के लिए यूज करना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों उसको निकालने के लिए मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताता हूं कि आपको क्या करना है कि मान लीजिए अगर आपके पास कॉपर वायर है तो वो कितने एमएम की वायर कितना करंट कैरी कर सकती है, उसके लिए मैं आपको एक आसान सा तरीका बताता हूं। तो दोस्तों सिंपल सी बात है कि अगर एक एमएम की वायर है तो वो अपने से छह गुना मतलब जितनी उसकी डायमीटर है, जैसे इस वायर का डायमीटर एक है तो उससे छह गुना करंट अपने में से कैरी कर सकती है। तो मतलब एक एमएम की तार को हम जब छह से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा छह एम्पेयर। तो मतलब एक एमएम की तार है वो अपने में से छह एम्पेयर तक करंट को इजीली कैरी कर सकती है। ऐसे ही दोस्तों, अब जैसे ये डेढ़ एम mm की तार है तो जब हम डेढ़ को छह से गुना करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है नौ एम्पेयर। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो डेढ़ एम mm की तार है वो अपने में से नौ एम्पेयर तक करंट कैरी कर सकती है। अब ऐसे ही ढाई एम mm की तार, ढाई को जब हम छह से गुना करेंगे तो ये आया था पंद्रह एम्पेयर। तो मतलब ढाई एम mm की तार पंद्रह एम्पेयर तक करंट अपने में से कैरी कर सकती है। ऐसे ही चार की चौबीस एम्पेयर तक और छह एम mm की तार अपने में से छत्तीस एम्पेयर तक करंट कैरी कर सकती है। तो दोस्तों, अब आपको पता लग गया है कि एक डेढ़ ढाई चार छह एम एम स्क्वायर की तार अपने में से कितना कितना करंट कैरी कर सकती है। अब हमें अगर पता लग जाए कि एक हजार बाट का या दो हजार बाट का या तीन हजार बाट का हीटर कितना करंट लेगा, तो हम इनमें से इजीली सिलेक्ट कर पाएंगे कि हमें कौन से हीटर के लिए कौन सी तार का यूज करना है। तो यहाँ पर करंट निकालने का आपको तरीका बताता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि हमें पता है कि जो पावर होती है उसका फॉर्मूला है वोल्टेज इनटू करंट। यहां पर दोस्तों जो P है ये है हमारे पास पावर, जो B है ये है वोल्टेज, क्योंकि आपको पता है आपके घर पर वोल्टेज कितनी आती है। ऐसे ही जो हमारे पास I है ये है करंट। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इनकी वैल्यू जब हम इस फॉर्मूले में डालेंगे तो यहां से हम करंट मतलब I को निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब यहां पर हमें पता है जो P है वो हमारे पास कितना है, हजार वाट, क्योंकि हीटर की जो पावर है वो वाटेज में होती है। ठीक है जी, तो यहाँ पर जो हीटर की पावर है वो है हजार वाट। अब इसके बाद दोस्तों हमें पता है कि हमारे घरों पर जो वोल्टेज आती है वो आती है 220 वोल्ट। अब दोस्तों ये वेरी करती है 210 से लेकर 230 वोल्ट तक बेसिकली आती है सिंगल फेस में, तो हम सेंटर में लेंगे 220 वोल्ट। अब हमें क्या करना है, इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डालना है। तो P की जगह हजार आ जाएगा, ऐसे ही B मतलब वोल्टेज की जगह 220 आ जाएगा और I मतलब करंट हमें निकालना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा हजार बाग 220। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब हम इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जब हम इसे कैलकुलेट करते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है 4.54 एम्पेयर। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक हजार वाट का हीटर है जो वो 4.54 एम्पेयर तक करंट लेता है, मतलब इतनी उसकी करंट लेने की कैपेसिटी है। तो दोस्तों अगर अब हम इस लिस्ट में से देखें तो हमारे पास पता है कि जो एक एम एम स्क्वायर की तार है वो भी 6 एम्पेयर तक करंट ले सकती है, ऐसे ही डेढ़ एम एम स्क्वायर तक की तार भी 9 एम्पेयर तक करंट ले सकती है। तो दोस्तों इस लिस्ट से हमें पता लगता है कि हजार वाट के लिए हम एक एम एम की तार का यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बट दोस्तों क्योंकि जो हीटर है ये हाई लोडिंग कैपेसिटी का डिवाइस है जिसका करंट कभी बढ़ भी सकता है, तो इसलिए हम सेफ्टी फैक्टर रख के डेढ़ एम एम स्क्वायर की तार का यूज करेंगे। वैसे एक एम एम तार की यूज भी कर सकते हैं, but due to safety factor हम डेढ़ एम एम स्क्वायर तक की तार का यूज करेंगे, क्योंकि ये नौ एम्पेयर तक करंट अपने में से कैरी करवा सकती है। तो हजार वाट के लिए हम एक और डेढ़ एम mm तक की तार का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि हमने कैसे निकाला कि अगर हमारे पास हजार वाट का Heater है तो वो कितने एम mm की तार का हम यूज करेंगे उसको चलाने के लिए। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों ऐसे ही हम बात करते हैं 2000 वाट के Heater के लिए। अब दोस्तों इस केस में हमारे पास जो पावर है वो आ गई है 2000। ठीक है जी, वोल्टेज हमारे पास सेम ही रहेगी 220 वोल्ट। अब हम फिर से फॉर्मूले का यूज करेंगे P equal to V into I। ठीक है जी, तो अगर जब हम इस फॉर्मूले में वैल्यूज को डालेंगे तो फिर से आ जाएगा I equal to, अब यहाँ पर पहले हमने P लिया था 1000, बट यहाँ पर अब हम P लेंगे 2000। ठीक है जी, क्योंकि इस केस में जो Heater की कैपेसिटी है वो 2000 वाट है। अब जब हम इसे डिवाइड करेंगे 220 वोल्ट से, तो अब हम इसे कैलकुलेट करते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है 9.09 एम्पेयर। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा 2000 वाट का Heater है उसकी जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है वो लगभग 9 एम्पेयर है। ठीक है दोस्तों, अब हम फिर से इस लिस्ट में देखते हैं तो एक तो जो डेढ़ एम एम स्क्वायर की तार है जो 9 एम्पेयर तक करंट ले सकती है, बट दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पर 9.09 एम्पेयर बन रहा है, मतलब ये 9 एम्पेयर से ज्यादा है, तो इस तार के मेल्ट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं अगर हम डेढ़ एम एम स्क्वायर की तार का यूज करेंगे 2000 वाट के लिए। तो ड्यू टू सेफ्टी फैक्टर हम क्या यूज करेंगे अब यहाँ पर ढाई एम एम स्क्वायर की तार का, क्योंकि ढाई एम एम स्क्वायर की तार है वो 15 एम्पेयर तक करंट ले सकती है, तो हमारा सेफ्टी फैक्टर भी रखकर चलें तब भी हम इजीली ढाई एम एम स्क्वायर की तार का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब अगर हमारे पास 2000 वाट का Heater है तो उसके लिए हम ढाई एम एम स्क्वायर की तार का यूज कर सकते हैं इजीली। ठीक है दोस्तों, इससे हमारा Heater बड़ी आसानी से चल पाएगा और कोई वायर मेल्ट भी नहीं होगी। ठीक है जी, अब दोस्तों ऐसे ही हम बात करेंगे तीसरे केस के लिए। यहाँ पर हमारे पास 3000 वाट का Heater है, तो यहाँ पर हमारे पास जो पावर है वो 3000 आ गई है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर 3000 वाट का Heater है, वोल्टेज हमारे पास सेम ही रहेगी क्योंकि घर पर 220 वोल्ट ही आती है। ठीक है जी, अब हम फिर से इस फॉर्मूले में P equal to V into I, यहाँ पर जो P है जो पावर है, V है जो वोल्टेज है और जो I है जो करंट है, इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डालेंगे और यहाँ से हम करंट को निकाल देंगे। तो जब हम इन वैल्यूज को इस फॉर्मूले में डालते हैं तो इसको अब हम कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है I equal to तेरह पॉइंट छह तीन एम्पेयर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा 3000 वाट का Heater है वो तेरह पॉइंट छह तीन एम्पेयर मतलब अप्रोक्सीमेटली 14 एम्पेयर तक करंट लेता है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों फिर से अगर हम इस लिस्ट में देखें तो हम इस Heater के लिए ढाई एम एम स्क्वायर की तार का यूज भी कर सकते हैं, क्योंकि ढाई एम एम की तार 15 एम्पेयर तक करंट ले सकती है। ठीक है जी, और ऐसे ही अगर आप देखोगे कि अगर हमें ज्यादा सेफ्टी रखनी है कि मतलब हमारी तार की लाइफ बनी रहे, वो सालों साल ना चले, तो हम चार एम एम स्क्वायर की तार का यूज भी कर सकते हैं, क्योंकि उसकी जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है वो 24 एम्पेयर है। ठीक है दोस्तों, तो इसका मतलब 3000 वाट के Heater के लिए हम ढाई और चार एम एम स्क्वायर की तार का यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यहां पर एक जीरो और आएगी, ठीक है दोस्तों, तो मतलब अगर हम ढाई एम एम स्क्वायर की तार का यूज कर सकते हैं तब भी हमारा जो तीन हजार वाट का Heater है अच्छे से चलेगा। बट अगर हमें लॉन्ग लाइफ चाहिए, मतलब तार सालों साल ना जले, तो हम चार एम एम स्क्वायर की तार का यूज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से अगर और रेटिंग का Heater हो, फिर मान लो चार हजार वाट का Heater हो, पांच हजार वाट का Heater हो, तो हम इजीली सेम फॉर्मूले का यूज करके निकाल सकते हैं कि उसके लिए हमें कितने एम एम की तार का यूज करना है। ऐसे ही अगर पांच सौ वाट का Heater हो तो उसके लिए भी हम सेम फॉर्मूले का यूज करके निकाल सकते हैं कि कौन सी तार का यूज करना है। और दोस्तों ध्यान रखना कि यहाँ पर जो हमने तार ली है वो कॉपर की ली है, एल्यूमिनियम की तार नहीं ली है, ठीक है। और जो ये करंट कैरिंग कैपेसिटी है ये कॉपर की तार की है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि अगर आपको निकालना हो कि आपको कितने भी वाटेज का Heater हो उसके लिए कौन सी तार का यूज करना है तो कैसे निकालेंगे। और आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.